आज के व्लॉग की स्टार्टिंग होती है कुछ इस तरह से प्यारा प्यारा सुंदर सुंदर नज़ारा आप देखिए मेरे साथ में। तो ये जो व्यूज़ है ना, ये मेरी छत से नज़र आता है और साथ ही साथ बहुत ही ज़्यादा ये अट्रैक्टिव होता है। तो यहाँ पर जो क्या हुआ था कि मैं फ़जर में उठ गई थी और मैंने नमाज़ जो है ना अदा करी फ़जर की, फिर अपनी तस्बीह वगैरह पढ़ने के बाद में चाय बना करके सीधे मैं छत पर चली आई थी, क्योंकि छत पर आना और इस तरह से यहाँ पर बैठ कर के चाय पीना मुझे बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही इंजॉय करते हैं हम इस अपने जो है ना सीन को। आप कह लीजिए कि यहाँ का जो नज़ारा है ना मुझे बहुत अट्रैक्टिव करता है। तो यहाँ पर देखिए एक साइड में आपको पहाड़ और तालाब नज़र आएगा, दूसरी साइड में भी जो है ना यहाँ पर पहाड़ है और साथ ही साथ आप देख सकते हैं पहाड़ के ऊपर है ना बहुत ही खूबसूरत सी जो है ना मज़ार शरीफ है वो, तो वो भी आपको दिखाई देगी, जिससे कि आपका दिल में जो है ना बहुत ज़्यादा सुकून होगा। इस तरह से अगर आप सुबह का व्यू देखते हैं तो मुझे तो ये जो व्यू है अपने घर का बहुत अट्रैक्टिव करता है, बहुत अच्छा लगता है। तो जब भी मैं अपने मायके आती हूँ तो तब भी मैं इस तरह से जो है ना छत पे जा कर के चाय पीना बहुत ज़्यादा पसंद करती हूँ। तो बस मैं चली गई थी छत पर और छत पर मैं चाय पी रही थी बैठ कर के, साथ ही साथ है ना इस तरह से जो है ना इसको मैं अपने कैमरे में भी कैप्चर कर रही थी, क्योंकि यही सब यादें होती हैं जो आप मायके में अपनी जो है ना मिस करते हैं। कुछ इस तरह के ख़ास चीज़ें होती हैं जो आपको कहीं नहीं मिलता, आप चाहे जहाँ चले जाएँ। हर किसी लड़की की जो है ना मायके की कुछ ना कुछ यादें ऐसी होती हैं जो कि उसे बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव करती हैं। तो बस ये देखिए अब सूरज जो है वो निकलने लगा था, तो सूरज की भी मैंने थोड़ा सा कैप्चर कर लिया था उसको भी। तो बिल्कुल जो है ना बादल वाला मौसम हो रहा था, साथ ही साथ जो है ना सूरज बिल्कुल निकल रहा था मॉर्निंग में, तो ये बहुत ही अच्छा व्यू लग रहा था। तो बस इसके बाद में क्या हुआ था कि फिर मैं नीचे आ गई थी और नीचे आने के बाद में फिर मैंने नाश्ता वगैरह किया। उसके बाद में फिर मुझे जाना था मार्केट, तो यहाँ पर मैं मार्केट जाने की तैयारी करने लगी थी अपनी, क्योंकि मुझे चाहिए थे कुछ कपड़े। अब क्योंकि मेरे जाने का भी वक्त करीब करीब आ चुका है, तो भाई अब मैंने सोचा कि चलिए, क्योंकि ज़्यादातर मैं जो है ना कपड़े अपने मायके से ही ख़रीदती हूँ, तो बस यहाँ पर भी मेरा मूड बन गया था अपने सूट वगैरह ख़रीदने का। तो फिर मैं चली गई थी भाई के साथ में मार्केट। तो यहाँ पर दस या ग्यारह का टाइम हो रहा होगा, सुबह ही सुबह हम लोग जो है ना वो निकल गए थे। तो यहाँ पर जो है ना दुकान में पहुँचे, फिर दुकान से हम लोगों ने सूट ख़रीदे। तो ये सूट जो थे ना ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आए थे, तो इसी के मैंने दो सूट लिए थे, साथ में मेरी बहन ने भी सूट लिए थे और जो है ना मम्मी के लिए भी दो सूट ले लिए थे। तो इस तरह से न जो है ना एक ही पैटर्न के हम सब लोगों ने जो है ना सूट ले लिए थे यहाँ पर। तो बस ये कुछ कलर ही बस अलग थे यहाँ पर। तो एक ये कलर था, एक ग्रीन कलर था और साथ में ग्रे कलर था। तो चार पांच इसमें कलर थे, सारे कलर के एक एक सूट जो है वो हम लोगों ने दो दो जिसको जितने बनवाना थे तो उतने सूट हम लोगों ने ले लिए। तो उसके बाद में वापस हम लोग जा रहे थे अपने घर के लिए, तो पापा ने कहा था कि मशीन वाला जो तेल होता है वो लेती आना दुकान से तो वो मैं यहाँ पर ख़रीदने के लिए रुकी थी और ये मेरे चाचा की ही दुकान है, वो उनका बेटा था। तो मुझे देखकर काफ़ी खुश हो रहा था वो तो बस यहाँ पर जो है ना अब हम लोग चले अपने घर के लिए वापस। वापस जाने के बाद में फिर ये था कि दूसरे दिन थी मामू के घर में जो है ना देख की फातहा, यानी कि दावत थी हम लोगों की। तो वहाँ की जाने की तैयारी करना थी। तो बस सूट जो है वो मैंने हाथों हाथ सिलने के लिए भी डाल दिए थे अपने, क्योंकि मेरे जाने में ज़्यादा वक्त नहीं रह गया था। अब यहाँ पर जो दूसरे दिन की ये क्लिप है, यहाँ पर बच्चे जो हैं वो मेरे रेडी हो चुके थे, क्योंकि हम लोग जा रहे थे मामू के घर में। अम्मी जो हैं वो पहले ही जा चुकी थी और यहाँ पर छोटा वाला भाई लेटा हुआ था, इससे हम लोग कह रहे थे कि चलो हम लोगों को मामू के यहाँ छोड़ दो। तो उसके बाद में ये देखिए मेरा सूट जो है ना वो सिल के आ भी गया था फ़ौरन, क्योंकि मुझे यही सूट पहनना था। उसके बाद में मैंने इसको कैरी किया और यहाँ पर ये जो खाला यानी कि चच्ची की बेटी का बेटा है जो, वो आ चुका था और वो हम लोगों को देख कर के खुश हो रहा था। उसको लग रहा था कि वो भी हम लोगों के साथ में जाए, तो बस उससे बार बार लग रहा था कि गोदी ले लें उसको और उसको लेकर के जाएँ, लेकिन बच्चे हैं छोटा तो इसको लेकर के नहीं जा सकते। इसकी मम्मी फिर आई थी बाद में, लेकिन इसको लेके नहीं आई थी ये, क्योंकि सो गया था तो इसको घर पर ही छोड़ करके आई थी। तो ये यहाँ पर खेल रहा था मेरे बेटे के साथ में, इसके बाल नोच रहा था, बार बार कंघी बिगाड़ दे रहा था, जिससे कि वो चिढ़ा जा रहा था। अब हम लोग निकल चुके थे मामू के घर के लिए। तो ये जो रास्ता है यानी कि मामू का घर जो है वो हम लोगों के घर से काफ़ी दूर है, तो थोड़ा सा उनके घर पहुँचने में टाइम लगता है। तो बस यहाँ पर जो है ना महोबा की गलियाँ जो थी वो मैं शूट कर रही थी। तो बस यहाँ से हम लोग जा रहे थे और ये देखिए मज़ार है, ये भी मुबारक शाह वाले बाबा की मज़ार है। यहाँ पर भी हम लोग पहले काफ़ी आया करते थे, शादी हो जाती है फिर उतना वक्त नहीं मिलता है, नहीं आ पाते हैं। तो बस यहाँ पर जो है ना मामू के घर पहुँच चुके थे और जैसे ही पहुँचे तो उनके घर में काफ़ी रश हो रहा था, यानी कि फ़ातह का टाइम था, तो काफ़ी लोग वहाँ पर मौजूद थे। यानी कि सबसे पहले जो आगे का उनका कमरा था वहीं पर फ़ातह का इंतज़ाम था, तो काफ़ी सारे जेंट्स लोग जो थे वो वहाँ पर थे। तो डायरेक्ट मैं उनके बीच से निकल करके, यानी कि साइड से गैलरी से निकल करके मैं सीधे अपने मुमानी के जो है ना किचन में घुस गई थी, ताकि मुझे और आगे तक ना जाना पड़े। तो मैं और मेरे बच्चे जो हैं वो उनके किचन में ही सीधे चले गए थे। उसके बाद में थोड़ा सा रश जब कम हुआ, जेंट्स लोगों ने खाना वगैरह खा लिया और जब वो चले गए फिर थोड़ा थोड़ा सा जो है ना मैंने शूट किया था। तो बस यहाँ पर सब लोग बैठे जो है ना बातें कर रहे थे, काफ़ी औरतें भी आई हुई थी और काफ़ी जेंट्स आए थे। बड़े लेवल पर जो है ना उन्होंने फ़ातह का इंतज़ाम किया हुआ था और काफ़ी सारे लोग जो है ना वो आए हुए थे यहाँ पर।
तो थोड़ी थोड़ी क्लिप मैंने सारे लोगों की जो है ना शूट करी थी। उसके बाद में जो है ना खाने का सिलसिला था वो शुरू हो चुका था और सब लोग जो है यहाँ पर खाना खा रहे थे। तो ये मेरे कज़िन ब्रदर है जो यहाँ पर बैठा था और ये सबको जो है ना डिश में डिश आउट कर रहा था, यानी कि बिरयानी निकाल निकाल के दे रहा था। बिरयानी थी, जर्दा था। तो यहाँ पर जो सब लोग ले जा रहे थे और जल्दी जल्दी सबको खिला रहे थे, क्योंकि काफ़ी लोग थे, काफ़ी भीड़ थी और फ़ाता का टाइम जब होता है ना तो जल्दी, बहुत जल्दी करना पड़ता है, क्योंकि जो है ना फ़ाता के बाद लोग जाने लगते हैं। तो बस यहाँ पर जल्दी जल्दी ये लोग खिलाने का जो है ना बंदोबस्त कर रहे थे कि जब किसी तरह से जो है ना सबको जल्दी से हो जाए। तो काफ़ी सारे लोग जो है ना लगे हुए थे। बच्चे लोग जो थे वो यहाँ पर बैठे थे और काफ़ी जेंट्स लोग भी यहाँ पर खा रहे थे। उसके बाद में काफ़ी देर तक हम लोग बैठे रहे, यानी कि शाम हो गई थी। बैठे बैठे फिर हम लोग ने भी खाना वगैरह खाया और यहाँ पर जो है ना बाहर खाना जो है ना बना था और सारे जो है ना कचरा वगैरह था वो पड़ा हुआ था यहाँ पर। तो जो जो मेहमान थे दूर के थे वो जा रहे थे, काफ़ी लोग चले गए थे। उसके बाद में मैं आकर के यहाँ पर बाहर बैठ गई थी क्योंकि मेरे बच्चे जो थे वो भी अब ज़िद कर रहे थे कि घर चलो। तो बस यहाँ पर जो है ना मैं भाई का वेट कर रही थी कि वो आ जाए, उसके बाद जाते हैं। अम्मी और पापा जो हैं वो थोड़ी देर से आएँगे। तो बच्चे यहाँ पर फिर बाहर आकर के खेलने लगे थे। तो थोड़ी देर के लिए मैं और यहाँ पर बैठ गई थी। तो बच्चे यहाँ पर जो है ना वो खेलने लगे थे, दोनों भाई खेल रहे थे। मुख्तार जो था वो पहले ही मामू के साथ में घर जा चुका था। उसके बाद में जो है ना भाई आ गए थे हमें लेने के लिए। तो फिर बस मैं उसके साथ में बैठ गई थी और फिर हम लोग जा रहे थे घर के लिए। तो अब हम लोग जा रहे थे मार्केट साइड से। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दिवाली की जो धूमधाम है ना वो बहुत ज़ोरों शोरों से मची हुई थी। तो काफ़ी अच्छी सी सजावट थी पूरी मार्केट में। दुकानें जो है ना वो सारी की सारी जो है ना वो सजी हुई थी। तो बहुत ज़्यादा यहाँ पर भीड़ हो रही थी, यानी कि रश बहुत ज़्यादा था कि गाड़ी निकालना मुश्किल हो रहा था। पुलिस वाले भी यहाँ पर लगे हुए थे और साथ ही साथ जो है ना लोगों की भीड़ भी बहुत ज़्यादा थी। तो गाड़ियाँ जो बड़ी गाड़ियाँ थी, यानी कि ऑटो रिक्शा वगैरह था, तो उनको तो वो लोग बिल्कुल भी नहीं निकलने दे रहे थे। बस बाइक वाले जो थे वो भी निकल रहे थे, लेकिन स्लो वहाँ पर निकलने के लिए कहा गया था। स्पीड में गाड़ी चलाने के लिए बिल्कुल मना किया गया था। तो बस यहाँ से जो है ना हम लोग को लग रहा था कि कहीं पुलिस वाले रोक ना दें, तो फिर जैसे तैसे करके जल्दी से यहाँ से निकल गए थे। उसके बाद में पूरी मार्केट घूमते हुए फिर हम लोग घर पहुँचे थे। तो मैं अभी मैं मार्केट आपको दिखाती हूँ। ये देखिए कितना भीड़ यहाँ पर हो रहा है और सजावट भी आप देखेंगे कि सारी दुकानें ये देखिए कितने अच्छे से सजी हुई हैं। तो बहुत बड़ा मार्केट है यहाँ पर, जो कि एक तरह से आप देखेंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर दुकानें हैं और बहुत ज़्यादा जो है ना भीड़ भाड़ यहाँ पर हो रही थी। तो बस थोड़ा थोड़ा सा मैं जो है ना यहाँ पर शूट करती जा रही थी।
बच्चे जो थे वो पहले ही घर पहुँच चुके थे क्योंकि बच्चों का क्या हुआ था कि वो एक आगे बैठने को तैयार नहीं था, दोनों ही पीछे बैठना चाह रहे थे। तो फिर मामू का बेटा जो था वो उन दोनों को घर लेकर के चला गया था, दोनों ही पीछे बैठ कर के गए थे उसमें। फिर मैं अकेले ही जो थी वो यहाँ से जा रही थी भाई के साथ में। तो बस मैंने सोचा कि चलो मार्केट से चलते हैं, थोड़ा सा यहाँ का भी जो है ना शूट कर लेते हैं। तो यहाँ से जो है ना ये देखिए निकल रहे थे हम लोग। भीड़ के साथ साथ यहाँ पर जो है ना सारी दुकानें थी और जो घर मकान थे ना वो सारे के सारे बहुत ही अच्छे से लाइटिंग किए गए थे और बहुत अच्छा लग रहा था। दुकानें सारी की सारी जो है ना बहुत अच्छे से डेकोरेट की गई थी, तो बहुत अच्छा लग रहा था। ऐसा लग रहा था कि बस यहीं पर जो है ना घूमते रहे, लग ही नहीं रहा था कि रात के ग्यारह बज रहे हैं। जहाँ एक टाइम पर रात को ग्यारह बजे बिल्कुल मार्केट में सन्नाटा हो जाता है, वहीं दिवाली के टाइम पर जो है वो इस तरह से यहाँ पर धूम मची होती है। तो सबके शहरों में यही होता है। तो बस I hope आज का वीडियो जो है वो आपको पसंद आएगा। अगला वीडियो जो होगा वो आपके लिए होगा कि मैं जो है ना बैक जा रही हूँ, यानी कि अपने ससुराल जाने के लिए मेरी जो है ना तैयारी हो चुकी है। तो बस वो वीडियो मैं आपके साथ में शेयर करूँगी। उसके बाद में फिर मैं आपके साथ में अपना डेली रूटीन शेयर करने की कोशिश करूँगी और बीच-बीच में मैं आपको रेसिपीज़ भी जो है वो अपनी देती रहूँगी। आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरे व्लॉग पसंद आ रहे हैं। अगर पसंद आ रहे हैं तो मैं इसको continue रखूँगी। अगर आप लोग को लगता है कि व्लॉग नहीं डालना चाहिए या केवल हमें कुकिंग की रेसिपीज़ डालना चाहिए, तो फिर जैसा भी आपको समझ में आता है आप मुझे ज़रूर सजेस्ट कीजिएगा। I hope आज का व्लॉग जो है वो आपको पसंद आया हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले व्लॉग में।